तो सवाल ये जो आपने पूछा कि कितना इनकी बात पे भरोसा किया जाए तो नीतीश जी को खुद अपनी बात पर भरोसा नहीं है।
हम्म।
नीतीश का के कई रूप हैं और वो आदतन भगोड़े हैं, उनको ये लत लग गई है पाला बदलने की।
हम्म। हम्म।
देखिए, राजनीति के हमाम में सब दल नंगे हैं और ये राजनीतिक मजबूरी है दूसरे दलों की कि सरकार बनानी है और वैसे में साथ किसी का लेना पड़ता है, चूँकि अपने बूते उतना बहुमत है नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
राजद या भाजपा, इनकी ये मजबूरी है कि nitish kumar को अपने पाले में करना। अगर nitish kumar बहुमत में आ जाएं तो उनको भी कहीं भागने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अब देखें कि कैसे कांग्रेस के विधायकों को ले जाया गया, हैदराबाद ले जाया गया घुमाने के लिए, अभी झारखंड में कांग्रेस के विधायकों को ले जाया गया था।
हम्म। हम्म।
तो ये तो बहुत ही शर्मनाक बात है कि पार्टी का अपने ही विधायकों पर भरोसा नहीं है। सत्रह सीटों पर अगर उनका दबाव तो है, मगर सत्रह सीटें अगर उनको दे दी जाएं तो बाकी के जो दल हैं तो ये लोग कहाँ जाएंगे।
हम्म। नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, बिहार में एनडीए सरकार का गठन हो गया और उसके बाद nitish kumar, बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar दिल्ली दौरे पर हैं। बीते दिन उन्होंने प्रधानमंत्री narendra modi, गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की, लेकिन उसके बाद जो उनका बयान आया है वो बड़ा ही दिलचस्प है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि देखिए, बीच में दो बार इधर उधर हो गया, लेकिन अब नहीं भागेंगे। अब उनके इस बात पर, उनके इस बयान पर लोग कितना भरोसा करेंगे और जो nitish kumar कह रहे हैं क्या उस पर अड़े रहेंगे, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी हैं। nitish kumar जी तो बोल दिए कि अब नहीं भागेंगे।
ये एक तरह से उनकी स्वीकारोक्ति है और अपनी गलती उन्होंने मानी है, अपनी भूल मानी है, इसीलिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया।
हम्म। हम्म।
जब वो प्रधानमंत्री से मिल कर के आए तब उन्होंने ये बातें कही मीडिया से। दोनों की मुलाकात लगभग तीस मिनट की थी, प्रधानमंत्री के साथ तीस मिनट तक उनकी मुलाकात हुई और जो तस्वीरें आई हैं कि गर्मजोशी से मिल रहे हैं, प्रधानमंत्री ने एक हाथ बढ़ाया है तो नीतीश जी ने दोनों हाथ से उनका हाथ पकड़ा है और गुलदस्ता भी भेंट किया है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये तो औपचारिकता है जो उन्होंने निभाई, मगर बाहर निकल के जो बात उन्होंने कही वो गौर करने के लायक है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा कि हमारा बहुत पुराना संबंध इन लोगों से रहा है, उन्नीस सौ पंचानवे से जब अटल जी थे तब अटल जी से हम हमारा साथ था, संबंध था और अच्छे से चल रहा था। बीच में दो बार हम इधर उधर चले गए, मगर अब नहीं जाएंगे, अब तय कर लिया है कि अब कहीं नहीं भागेंगे।
हम्म।
ये शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया कि अब कहीं नहीं भागेंगे।
हम्म। हम्म।
तो सवाल ये जो आपने पूछा कि कितना इनकी बात पे भरोसा किया जाए, तो नीतीश जी को खुद अपनी बात पर भरोसा नहीं है, तो दूसरे लोग क्या भरोसा करेंगे उस पर।
हम्म।
ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है कि वो जब भी भाग करके फिर वापस आए हैं तो हर बार यही बात उन्होंने कही है।
हम्म। हम्म।
और कई कल कई चैनलों पर ये चल रहा था, एक तरफ उनका ताज़ा बयान, कल का बयान चल रहा था कि कहीं नहीं अब भागेंगे, अब यहीं रहेंगे, और दूसरे तरफ ये बयान भी चल रहा था कि जो उन्होंने कसम खाई थी कि मर जाएंगे, मिट जाएंगे, मगर अब कभी उनके साथ नहीं जाएंगे, कभी भाजपा से हाथ नहीं मिलाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये दोनों बयान उन्हीं के हैं, एक ही व्यक्ति के हैं और मुख्यमंत्री के रूप में दिया हुआ बयान है दोनों। तो ये तो बड़ा असमंजस की स्थिति हो जाती है कि किस बयान पर उनके भरोसा करें। नीतीश का के कई रूप हैं और वो आदतन भगोड़े हैं, आदतन उन उनको ये लत लग गई है पाला बदलने की।
हम्म। आदतन। हम्म। हम्म।
भगोड़े मतलब अपराधी के अर्थ में भगोड़े नहीं है, मगर पाला बदलने की उनको आदत हो गई है, लत लग गई है और उसमें उनको आनंद आता है, वो इंजॉय करते हैं ये।
हम्म हम्म। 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 हाँ, अच्छा।
तो वो इंजॉय करते हैं। अब फिर वो कब उनके अंदर वो भाव जग जाए, कब उनको आनंद लेने की इच्छा हो जाए, तो वो कब पाला बदल लेंगे, फिर कोई नहीं जानता है।
हम्म। हम्म।
ये नीतीश के करीबी लोग भी नहीं जानते हैं कि कल क्या करेंगे, अगले क्षण क्या करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने देखा होगा कि विधानसभा में कैसे कैसे बयान उन्होंने दिए।
हम्म।
एक बार विधानसभा में बयान दिया था पाला बदल के संबंध में, उस समय भी कहा था कि नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे, तीन बार ये कहा था।
हम्म हम्म। हम्म।
फिर दूसरी बार भी बाहर आकर के जब मिले थे राजद के साथ, तो फिर यही कहा था कि मर जाएंगे, मिट जाएंगे, मिट्टी में मिल जाएंगे, मगर भाजपा के साथ नहीं जाएंगे।
हम्म। हम्म। नहीं जाए।
और फिर चले गए। अब ये तीसरी बार उन्होंने बयान दिया है कि अब कहीं नहीं भागेंगे। तो यानी उनको ये भीतर से फील हो रहा है कि हम, हमारी छवि बन गई है कि हम भागते रहते हैं, पलायनवादी हैं और पाला बदलते रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस संदर्भ में उन्होंने ये कहा होगा कि अब कहीं नहीं भागेंगे, मगर लोग कैसे भरोसा करें?
हम्म।
लोगों को भरोसा करना नीतीश जी के इस बयान पर बड़ा कठिन है, क्योंकि नीतीश जी, जैसा कि मैंने कहा कि वो आदतन पाला बदल करने वाले नेता रहे हैं।
हम्म।
और जिस तरह के बयान आजकल नेताओं के आ रहे हैं, जो दावे प्रति दावे हो रहे हैं, उसने नेताओं की विश्वसनीयता का संकट खड़ा कर दिया है।
हम्म।
वो बड़े नेता हों या छोटे नेता हों, छुटभैये नेताओं को तो छोड़ दीजिए, मगर बड़े नेताओं की बात पर लोग भरोसा करते हैं, जनता भरोसा करती है। और वो नेता जब इस तरह से पाला बदल करेंगे और इस तरह के बयान देंगे और बयान के फिर विपरीत कार्य करेंगे, तो भरोसा करना कठिन हो जाता है, लोगों का भरोसा टूट जाता है।
nitish kumar जब राजद के साथ गए थे तो वो फिर पाला बदलेंगे, इसकी सबसे पहले भविष्यवाणी प्रशांत किशोर ने की थी और उन्होंने बताया था कि राज्यसभा में उन्होंने अपनी कड़ी खुली छोड़ी हुई है और हुआ भी वैसे ही। फिर प्रशांत किशोर कह रहे हैं कि nitish kumar फिर पाला बदलेंगे। तो अब सवाल यह है कि nitish kumar को लेकर राजद और बीजेपी अपना स्टैंड क्यों नहीं क्लियर कर पा रहे हैं, क्योंकि ये भी तो यही कहते हैं कि हम nitish kumar को वापस नहीं लेंगे, लेकिन फिर वही बात होती है, फिर गले मिल जाते हैं।
देखिए, राजनीति के हमाम में सब दल नंगे हैं और ये राजनीतिक मजबूरी है दूसरे दलों की कि सरकार बनानी है और वैसे में साथ किसी का लेना पड़ता है, चूँकि अपने बूते उतना बहुमत है नहीं, अपने पास विधायकों की संख्या पर्याप्त नहीं है, तो किसी न किसी की मदद लेनी पड़ती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जो वैसे में हाथ बढ़ा दे उसका हाथ थाम लेते हैं राजनीतिक दल।
हम्म।
तो इसलिए राजद या भाजपा, इनकी ये मजबूरी है कि nitish kumar को अपने पाले में करना। अगर nitish kumar बहुमत में आ जाएं तो उनको भी कहीं भागने की ज़रूरत नहीं रहेगी, या भाजपा बहुमत में रहे तो उसको भी किसी का साथ लेने की ज़रूरत नहीं रहेगी, राजद बहुमत में आए तो उसको भी किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं रहेगी।
हम्म। हम्म।
जैसे पहले कांग्रेस की सरकारें चलती थीं, कांग्रेस की सरकार यहाँ लंबे समय तक चली, बिहार में कभी किसी सहारे की ज़रूरत नहीं पड़ी, अपने बलबूते बहुमत आता था विधायकों का।
हम्म।
ये ज़रूर है कि वो उस सरकार में भी स्थिरता नहीं रहती थी और मुख्यमंत्री लगातार बदले जाते रहते थे, केंद्रीय नेतृत्व के ये पे पहल पे ये बदलाव होता था। तो ये जब तक ये संक्रमण काल ख़त्म नहीं होगा राजनीति का बिहार में, तब तक ये पाला बदल का खेल भी ख़त्म नहीं होगा।
हम्म। नहीं।
और इसमें छोटे-छोटे दलों के पौ बारह रहते हैं, उनको बार्गेनिंग करने की छूट मिल जाती है, उनकी ताकत बढ़ जाती है।
हम्म।
ऐसे में जहाँ दो दो एक एक विधायक से बहुमत साबित होता हो और सरकार बनती बिगड़ती हो तो उनकी कीमत लगाई जा, जाती है।
हम्म।
आप देखें कि कैसे कांग्रेस के विधायकों को ले जाया गया, हैदराबाद ले जाया गया घुमाने के लिए, अभी झारखंड में कांग्रेस के विधायकों को ले जाया गया था।
हम्म। हम्म।
तो ये तो बहुत ही शर्मनाक बात है कि पार्टी का अपने ही विधायकों पर भरोसा नहीं है कि वो बिक जाएंगे, पाला बदल लेंगे, भाग जाएंगे।
हम्म।
इस डर से बचने के लिए वो विधायकों को बाहर ले जा रही है और ये करोड़ों करोड़ रुपए इस पर खर्च होते हैं। ये सब काला धन है, ये कहाँ से पैसा आ रहा है इसकी भी जांच होनी चाहिए। ईडी की चर्चा लगातार होती है, मगर कोई दल ये मांग नहीं करता है कि इस खर्चे की जांच हो कि ये खर्चा कौन दे रहा है, चार्टर्ड प्लेन का बिल कौन भर रहा है, जो फाइव स्टार होटल में ऐश मौज हो रहा है विधायकों का, उसका खर्च कौन वहन कर रहा है, कहाँ से वो पैसा आ रहा है?
हम्म। नीति nitish kumar PM Modi से मिल लिए, अमित शाह से भी मिल लिए, क्या ये औपचारिक मुलाकात ही मानी जाए या आगामी राजनीति को लेकर भी बहुत कुछ अंदर मंथन हुआ होगा?
ज़रूर बात हुई होगी और मुझे ये लगता है कि नीतीश जी ने उन परिस्थितियों के बारे में जानकारी दी होगी जिसके चलते पाला बदलना पड़ा होगा और फिर पहले पहले तो स्पष्टीकरण दिया होगा कि भाजपा का साथ छोड़ करके क्यों गए राजद के साथ, फिर ये बताया होगा कि राजद का साथ छोड़ करके आपके साथ फिर क्यों आ रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये दोनों बातें उन्होंने बताई होंगी और ये भी विश्वास दिलाने की कोशिश की होगी प्रधानमंत्री मोदी को कि अब आप ही के साथ रहेंगे, जो जो बात बाहर आके उन्होंने कही कि
हम्म। तो प्रधानमंत्री हो या गृह मंत्री हो, nitish kumar की बात पर भरोसा कर लेंगे?
नहीं करेंगे, क्योंकि जनता के जनता में तो राजनेताओं की साख और विश्वसनीयता खत्म हुई ही है, राजनेताओं का भी राजनेताओं पर भरोसा नहीं है, यानी एक नेता दूसरे नेता पर भरोसा नहीं करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए प्रधान ये नीतीश जी जितना भी सफाई दे लें, जितना भी भरोसा दिलाने की कोशिश करें, मगर मुझे नहीं लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी या अमित शाह या जेपी नड्डा या दूसरा भी कोई नेता भाजपा का ये भरोसा करेगा कि ये हमेशा साथ रहेंगे, अब फिर पाला बदल नहीं करेंगे।
तो फिर, फिर गठबंधन में लाने की जरूरत क्या पड़ी? क्या केवल लोकसभा ही बीजेपी को दिखाई दे रहा है?
नहीं, लोकसभा और यहाँ सरकार बन जाएगी, अपनी सरकार बन गई, ये सत्ता में आना बिहार में राजनीतिक दलों का तो गठन ही इसलिए होता है कि सरकार में आए और फिर सरकार में अपने हिसाब से लोक कल्याणकारी शासन कायम करें, जनता की भलाई करें, सेवा करें, देश को आगे बढ़ाने का काम करें, ये उनका घोषित उद्देश्य होता है और इसी के लिए वो काम करते हैं।
अच्छा, सत्ता में आना। हम्म। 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 तो बिहार में फिर nitish kumar के ही नेतृत्व में पीछे पीछे बीजेपी चलेगी?
तो अभी तक तो यही लग रहा है कि बीजेपी उनको फॉलो कर रही है, हालांकि ये अनुमान लगाया जा रहा था कि इस बार भाजपा का अपर हैंड होगा और वो ड्राइविंग सीट पे होगी, मगर अभी तक जो पर देखने में आ रहा है वो तो यही है कि nitish kumar ही ड्राइविंग सीट पे हैं, वही गाड़ी चला रहे हैं, अब भाजपा पीछे बैठी हुई है उसमें।
हम्म। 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 हम्म।
अब मगर इसके लिए सबसे जो दोषी है और सबसे बड़ी सफरर भी है वो है इस प्रदेश की जनता।
हम्म। अच्छा।
प्रदेश की जनता जब तक किसी एक दल को बहुमत नहीं देगी तब तक ये पाला बदल का खेल होता रहेगा और विकास का काम अवरुद्ध होता रहेगा और उनको लॉलीपॉप मिलता रहेगा। तो ये जनता को चुनना है कि उसे लॉलीपॉप का स्वाद पसंद है या विकास का स्वाद लेना चाहता है वो।
हम्म। हम्म।
आज हर तीसरे चौथे घर का आप देखिए कि एक बच्चा बाहर है, बच्चे पढ़ने जा रहे हैं या नौकरी करने जा रहे हैं बाहर, या घर में कोई बूढ़ा बुजुर्ग या जवान ही बीमार है, गंभीर बीमार है तो इलाज के लिए बाहर जाना पड़ रहा है।
हम्म।
तो ये नौबत इसके लिए जिम्मेवार आम बिहारी, मतदाता बिहारी भी कम नहीं है।
हम्म।
अगर वो अच्छे लोगों को चुने और किसी एक पार्टी को बहुमत दे तो ये नौबत नहीं आएगी, तब अस्थाई सरकार रहेगी, वो काम करेगी और फिर अगले चुनाव में आप उसको ये कीजिए, देखिए कि उसने वादे पूरे किए कि नहीं किए।
हम्म। लोकसभा चुनाव अब अगले महीना तो अनाउंस भी हो जाएगा। nitish kumar आ गए हैं एनडीए में, पुरानी सत्रह सीटों पर ही फिर से लड़ेंगे या इस बार लगता है कि एनडीए में उनको एडजस्ट करना पड़ेगा?
नहीं, सत्रह सीटों पर अगर उनका दबाव तो है, मगर सत्रह सीटें अगर उनको दे दी जाएं तो बाकी के जो दल हैं, हम हैं, कुशवाहा जी की पार्टी है, चिराग पासवान है, पशुपति पारस हैं, तो ये लोग कहाँ जाएंगे?
हम्म। हम्म। चिराग पासवान है, पशुपति। हम्म। हम्म।
तो इसलिए हमको लगता है कि जदयू की सीटें कुछ कम होंगी और उसके कई तरह से समझौते हो सकते हैं। जैसे राज्यसभा में चुनाव होना है अभी राज्यसभा का, तो उसमें भाजपा को एक सीट आनी है, हाँ एमएलसी का भी होना है, विधानसभा का भी चुनाव है, तो इसके इसकी यहाँ जिसको कम मिलेगा उसकी भरपाई वहाँ कर सकती है भाजपा, तो उसके पास ऑप्शन हैं।
हम्म। एमएलसी का भी है। हम्म। हम्म।
अब उसके लिए सहयोगी दलों को तैयार करना, ये कितनी कुशलता से वो कर पाते हैं, ये देखना होगा।
हम्म। रहेगा आपको लगता है लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव एनडीए एकजुट रह पाएगा nitish kumar के आने के बाद अब?
हाँ, अब तो नहीं लग रहा है कि अभी फ़िलहाल टूटेगा।
हम्म।
अभी लोकसभा चुनाव तक तो सब कुछ स्थिर रहेगा, सब व्यवस्थित चलेगा, और उसके बाद चुनाव में क्या परफॉर्मेंस रहता है उसमें अगर मान लीजिए कि एनडीए अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया तो फिर nitish kumar जी का मन डोल जाएगा और फिर वो पाला बदल लेंगे, देखेंगे कि विधानसभा हमको निकालना है तो विधानसभा निकालना है तो फिर राजद के साथ चले जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
अगर महागठबंधन की सीटें ज़्यादा आ जाती हैं, संतोषजनक तरीके से वो जीत जाती है विधान लोकसभा की सीटें, तो ये तय मानिए कि नीतीश जी फिर पाला बदल लेंगे।
नहीं, आगामी विधानसभा चुनाव पर अगर बात करें तो बीजेपी क्या अब nitish kumar का नेतृत्व कबूल कर लेगी अगर अगला विधानसभा चुनाव होता है तो?
मजबूरी है। अगर अगले विधानसभा चुनाव में मान लीजिए कि फिर यही स्थिति रहे, कोई एक दल सरकार बनाने की स्थिति में नहीं हो, तो फिर दूसरे का साथ लेना ही पड़ेगा।
हम्म। तो गठबंधन में ही लड़ेंगे तो फिर
गठबंधन में लड़ेंगे तो उस समय बार्गेनिंग होगी, मगर यह है लोकसभा के रिजल्ट पर बहुत कुछ निर्भर करता है।
बहुत कुछ निर्भर करेगा।
अगर रिजल्ट ठीक ठाक रहा तो नीतीश जी का अपर हैंड रहेगा और ये होगा, और अगर नीतीश जी का परफॉर्मेंस ठीक नहीं रहा चुनाव में तो इनको, हालांकि नीतीश जी कह चुके थे, वो तो उसी समय कह चुके थे कि अब तेजस्वी हमारे नेता हैं और इन्हीं के नेतृत्व में करेंगे, मगर अब पाला बदल लिए तो अब तेजस भाजपा में कौन तेजस्वी उनका होगा ये देखना है कि यहाँ किसको तेजस्वी बना के वो आगे बढ़ाते हैं।
हम्म। हम्म। तो अब तो पाला बदल गई है। हम्म। तो भाजपा सम्राट जी को उभार रही है।
और उभार रही है, मगर वो उभरने कहाँ दे रहे हैं।
हम्म।
वो तो गृह विभाग लेना चाह रहे थे, भाजपा अपने पाले में लेना चाह रही थी, मगर इन्होंने मना कर दिया।
हम्म।
वो उनकी पसंद सुशील मोदी थे तो भाजपा ने वहाँ मना कर दिया, तो दोनों ने एक एक जगह मना किया तो मैच ड्रॉ हो गया।
हम्म। फिर तुरंत।
<laughs> तो फिर वही स्थिति आ गई। और एक जो आपने प्रशांत किशोर जी के बारे में कहा, तो प्रशांत किशोर ने उस समय ये कहा था कि जो खिड़की खुली रखी है हरिवंश जी के माध्यम से, तो आपको याद होगा कि हरिवंश जी से इस्तीफा मांगा था जब ये मामला गरमाया था, तो तब के जदयू अध्यक्ष ललन सिंह ने हरिवंश सिंह से इस्तीफा मांगा था कि उनको इस्तीफा दे देना चाहिए, मगर परिस्थितियां ऐसी बदली कि उन्हें ही इस्तीफा देना पड़ा।
हम्म। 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 हम्म।
ललन सिंह को ही इस्तीफा दे के अध्यक्ष पद छोड़ के जाना पड़ा और हरिवंश जी आज भी अपनी जगह पर अपने सीट पर विराजमान हैं, आनंद से मजे में हैं।
हम्म। तो वही है कि जदयू में nitish kumar और कोई है नहीं।
बस वो तो सर्वे सर्वा हैं।
हम्म।
वो तो ललन सिंह जो अध्यक्ष थे उस समय उनका ये ऑफिशियल बयान था कि जदयू के मालिक हैं नीतीश जी, तो मालिक हैं तो बाकी सारे लोग नौकर हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मालिक और नौकर का संबंध है वहाँ, सेवक और स्वामी का संबंध है। तो जदयू उन्हीं की पार्टी है, उन्हीं की क्रिएशन है, तो वो जब तक हैं चला रहे हैं, फिर उसके बाद क्या होगा ये तो भविष्य बताएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो देखिए, बिहार की राजनीति में nitish kumar कब क्या कर दे कोई नहीं जानता। कुछ दिन पहले तक महागठबंधन के साथ बिहार चला रहे थे, उप मुख्यमंत्री थे तेजस्वी यादव, लेकिन अब एक बार फिर से पाला बदल लिया है। बीजेपी के साथ बिहार में एनडीए सरकार का गठन हो गया है। samratchoudhary अब उप मुख्यमंत्री हैं, लेकिन दिल्ली दौरे पर हैं nitish kumar. वहां पर बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व के साथ मुलाकात किया है और अब कहा है कि भागेंगे नहीं। आप इस पर क्या राय रखते हैं कमेंट करके जरूर बताएं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।